अस्सलामुअलैकुम, welcome to your channel home style food with me Waheeda. आज मैं बना रही हूँ खट्टी मीठी थीकि halwai style kaddu ki sabji. चलिए बनाने का तरीका और Ingredients देख लेते हैं। खट्टी मीठी kaddu ki sabji बनाने के लिए मैंने लिया है एक किलो के जितना कद्दू। ये दो अलग अलग कलर में है क्योंकि दो अलग अलग दुकानों से मैंने कद्दू लिया हुआ है, इसके लिए ये दो अलग अलग कलर है। पहले इसके बीज उतार लेंगे, इसके बाद इसको धो लेंगे, इसके बाद इसको कट कर लेंगे। देखिए अच्छे से मैंने धो लिया है। अभी इसको मैं कट कर लूँगी। छिलके के साथ भी डाल सकते हैं, बिना छिलके के भी डाल सकते हैं। जो छिलका मुझे सख्त लग रहा है उसका छिलका मैं उतार ले रही हूँ। देखिए बहुत थिक लग रहा था मुझे, बच्चे नहीं खाएंगे, इसके लिए मैं जो सख्त छिलका लग रहा है उसको मैं थोड़ा सा उतार लूँगी और बाकी भी कट करके डाल दूँगी। आप चाहें तो बारीक स्लाइस कर लें, कढ़ाई में बना रहे हैं तो, मैं कुकर में बना रही हूँ, इसके लिए मैंने थोड़े बिग बिग पीसेस ही रखा हुआ है। इस तरह से मैंने कद्दू को कट करके रख लिया है। अभी मैं ले लूँगी कुकर। कुकर में कद्दू को डाल दूंगी और इसमें डाल दूंगी पानी। थोड़ा ग्रेवी टाइप बना रही हूँ मैं, इसके लिए पानी थोड़ा ज़्यादा डाल रही हूँ। अभी मैं इसमें डाल दूंगी नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दीजिएगा। तकरीबन आधे लीटर के जितना पानी मैंने डाला है। इसका ढक्कन लगा लूँगी और इसको दो विज़ल के लिए रखूँगी पकने के लिए। दो विज़ल आ चुका है, अब इसका लिड हटा लूँगी मैं। कद्दू देखिए एकदम परफेक्टली गला हुआ है, ऐसा नहीं एकदम मैशी बन गया, एकदम परफेक्टली गला हुआ है। दो सीटी के लिए छोड़े आप भी। इसको उठा के साइड में रख देंगे, बाकी के तैयारियां कर लेते हैं। कढ़ाई मैंने चढ़ा दिया है, इसमें डाल रही हूँ मैं दो tbsp के जितना oil और इसमें डाल दूंगी आधे खाने का चम्मच methi dana, आधे खाने का चम्मच saunf और आधे खाने का चम्मच zeera। इसको हल्का सा फ्राई कर लेंगे। तेल को बहुत ज़्यादा गर्म ना करें, बस हल्का गुनगुना गर्म करें। इसके बाद इन तीनों चीज़ों को डाल दें। अभी मैं इसमें डाल रही हूँ एक चुटकी hing और इसको थोड़ा सा मिक्स कर लूँगी। इसमें डाल दूँगी कटी हुई प्याज, बारीक कटी हुई प्याज है ये, और इसमें डाल दूँगी साबुत लाल मिर्चें। जब तक प्याज का कलर सुनहरा ना हो जाए तब तक इसको फ्राई करेंगे। देखिए अच्छे से तल लिया है मैंने प्याज को। इसमें डाल रही हूँ मैं एक और आधा खाने का चम्मच ginger garlic का paste. आधे से एक मिनट के लिए इसको फ्राई कर लेंगे। अभी मैं इसमें डाल दूंगी दो कटे हुए टमाटो। इसको फ्राई कर लेंगे और इसको ढककर टमाटो को गलने तक इसको पकाएंगे। देखिए अभी इसको करची से जब प्रेस करेंगे टमाटो मैश हो जाएगा। इस तरह से कर लेना है हमें। अभी मैं इसमें डाल रही हूँ curry leaves और हाफ टी स्पून के जितना turmeric powder, टू टीस्पून के जितना coriander powder.
और हाफ टी स्पून के जितना garam masala powder. इसको मिक्स कर लेंगे। लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ मैं दो टीस्पून के जितना। आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर लें। अभी मैं डाल रही हूँ गुड़, वन टेबल स्पून के जितना है ये गुड़। इसको तोड़ के इस तरह से डाल लूँगी मैं। और इसमें डाल दूँगी एक खाने का चम्मच चाट मसाला। गुड़, सौंफ और हींग मिस ना कीजिएगा, उससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। halwai style आप बना रहे हैं तो गुड़, हींग और सौंफ मिस ना कीजिएगा। अभी मैं इसमें डाल दूँगी गले हुए कद्दू। इसको हल्के हाथों से मिक्स कर लूँगी। इसको उबाल आने तक पकाएंगे। टेस्ट कर लेंगे इसको, कुछ भी कम ज़्यादा करना हो तो कर लेंगे। देखिए नमक थोड़ा कम था, इसके लिए मैंने थोड़ा नमक डाल दिया है। और इसको मिक्स करते हुए उबाल आने तक इसको पकाएंगे। देखिए उबाला आ चुका है। अभी मैं इसको ढककर एक से दो मिनट के लिए दम पर रखूँगी। इसके बाद इसको डिश आउट कर लूँगी। देखिए ये दम हो चुका है अच्छे से। अभी इसको मिक्स कर लूँगी। इसमें डाल रही हूँ मैं कटा हुआ हरा धनिया। फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है। ये जब हल्का सा ठंडा होगा तो और थिक होगा, आप देख सकते हैं। अभी देखिए ठंडा हो चुका है थोड़ा सा। ये देखिए कितना थिक हो गया है। अभी मैं इसको डिश आउट कर लूँगी। खट्टी मीठी थीकी halwai style kaddu ki sabji बन के तैयार है। आप इसको उबले हुए चावल, रोटी या फिर पूरी के साथ सर्व करें। पूरी के साथ तो इसका फ्लेवर बहुत अच्छा होता है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें और अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना और अपने अपनों का ख्याल रखें। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.